नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, DRDO ने एक नई लैब खोलने के बारे में फैसला किया है और ये दोस्तों एक फोकस्ड रिसर्च करेगी चाइना और पाकिस्तान बॉर्डर के करीब। तो आज इसी के ऊपर बात करेंगे, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ऐसे में जब हमारा कन्फ्लिक्ट चल रहा है चाइना के साथ में, तो इस समय गवर्नमेंट ने DRDO की दो लैब को बंद करने का फैसला किया है और इनको मर्ज करके एक नई लैब खोलने का फैसला किया है। ये स्पेशली फोकस करेगी दोस्तों रिसर्च करने के ऊपर, टेरिन और एवलांचिस के ऊपर, यानी कि जो हिमस्खलन होता है, जो समुद्री पहाड़ों के अंदर से जो बर्फ़ पिघल के नीचे आती है और एकदम से तूफान आता है, और उस इलाके के अंदर और क्या चीज़ें हैं, स्पेशली चाइना और पाकिस्तान बॉर्डर के नज़दीक, वहीं पर रिसर्च करेगी। दोस्तों DRDO ने जो नई लैब बनाने का फैसला किया है, इसका नाम होगा defence geo informatic research establishment और इसे दो एग्जिस्टिंग लैब को मर्ज करके बनाया गया है। ये नई लैब दोस्तों फोकस करेगी स्पेशली लद्दाख से लेके अरुणाचल प्रदेश तक के एरिए के अंदर। और जो दो लैब मर्ज की गई हैं दोस्तों, वे हैं एक तो Manali headquartered snow and avalanche studies establishment और दूसरी है Delhi based defence terrain research establishment. और दोस्तों ये DRDO का रिफॉर्म के प्रति पहला कदम है जो उनके chief doctor G Satish Reddy के द्वारा लिया गया है और अब इनका कहना है कि आगे हम ज़्यादा रिजल्ट ओरिएंटेड काम करेंगे। और दोस्तों जो एस ए एस सी लैब थी मनाली बेस्ड, उसने बहुत से एवलांचिस की स्टडी की है, स्पेशली स्नो की स्टडी की है। इन ऑपरेशनल एरिया के अंदर एक एवलांच एटलस बनाई है और कम से कम 3000 ऑन रोड लोकेशन के अलग-अलग पार्ट के कंट्री में उनके ऊपर रिसर्च की है। और इसके अलावा दिल्ली बेस्ड DTRL अलग-अलग टेरिन्स के अंदर काम करती आई है, जहां पर हमारी आर्म्ड फोर्सेस डिप्लॉय की गई थी। और दोस्तों सूत्रों का कहना है कि नई लैब भी अपनी अलग-अलग टीम को अलग-अलग पार्ट के अंदर, स्पेशली चाइना बॉर्डर के नज़दीक, अरुणाचल एरिया के अंदर और अन्य जगहों पर भी डिप्लॉय करेगी। और दोस्तों ये मर्जर तब किया गया है जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक डिटेल्ड रिव्यू मीटिंग ली थी DRDO, इसके स्टेक होल्डर और साथ ही DRDO के chairman chief of defence staff general Bipin Rawat के साथ में। और डॉक्टर जी सतीश रेड्डी को भी दोस्तों एक टेन्योर का एक्सटेंशन दिया गया है, यानी कि अब उनकी जॉब लंबे समय तक चलेगी और भी ज़्यादा। और इससे गवर्नमेंट ने एक ट्रस्ट भी बनाया है उनके ऊपर और उसी काम को जो उन्होंने अच्छा काम किया है उसे आगे ले जाने की कोशिश की गई है ताकि रिफॉर्म होते रहे हमारी मेन डिफेंस रिसर्च एजेंसी के अंदर। और दोस्तों अभी DRDO चीफ ने एक कमेटी बनाई है आईआईटी दिल्ली के अंडर में और डायरेक्टर पी रामागोपाल राव इसे रिव्यू करेंगे, इसकी ड्यूटीज़ को देखेंगे और साथ ही किस तरह से आर्म्ड फोर्सेस को फ्यूचरिस्टिक बैटलफील्ड के लिए प्रिपेयर किया जाए उसके भी देखेंगे। और दोस्तों इसके लिए जो पैनल सिलेक्ट किया गया है वो डीपली इसके अंदर काम करेगा और हर एक लैब के काम को पूरी तरह से देखेगा और देखेगा कि किस तरह से रिफॉर्म और ज़्यादा किए जा सकते हैं और जो काम किया जा रहा है वो हमारी टेक्नोलॉजी को बूस्ट कर रहा है या नहीं। तो दोस्तों ऐसे में आप समझ सकते हैं कि अब कितने बड़े स्टेप लिए जा रहे हैं और हमारी सबसे बड़ी संस्था कहलाती है DRDO रिसर्च के अंदर, स्पेशली डिफेंस रिसर्च के अंदर। इसका नाम ही डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है। तो ऐसे में दोस्तों इसके जो रिफॉर्म हो रहे हैं वो हमें बहुत आगे तक लेके जाएंगे और चूंकि प्राइम मिनिस्टर ने स्वयं इसके अंदर इंटरफेयर किया है तो आप समझ सकते हैं कि किस लेवल तक ये काम चल रहा है और इससे आत्मनिर्भर भारत वाकया में ही बन जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।